आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, आपके लिए खुशखबरी है, 1 अप्रैल 2021 से E-INVOICING एप्लीकेबल हो रहा है। 50 करोड़ से ऊपर जिस व्यक्ति की टर्नओवर रही है, चाहे वो Financial Year 17-18 में रही हो, चाहे 18-19 में रही हो, चाहे 19-20 में रही हो, चाहे 20-21 में रही हो, तो उसके ऊपर E-INVOICING एप्लीकेबल हो जाएगा। अब आप ये E-INVOICING कैसे करें जिससे कि गलती ना हो, क्योंकि अगर आपने E-INVOICING नहीं करी तो आपके सामने दिक्कत आ जाएगी, सामने वाले व्यक्ति को आईटीसी नहीं मिलेगा और आप डिफॉल्टर की लिस्ट में आ जाओगे, आपके ऊपर सेक्शन 122 के अंदर पेनल्टी लग जाएगी। लेकिन सर ये E-INVOICING करना इतना आसान नहीं है। लेकिन आपके लिए खुशखबरी ये है कि ClearTax का जो सॉफ्टवेयर है E-INVOICING का, कल मैंने इस सॉफ्टवेयर को देखा और मैंने देखने के बाद पाया कि E-INVOICING अगर आप ClearTax के सॉफ्टवेयर से करते हो तो आप बहुत आसानी से E-INVOICING कर सकते हो। तो अगर आपको अपने क्लाइंट के लिए, ठीक है ना, या अगर अपने लिए आपको E-INVOICING का सॉफ्टवेयर चाहिए तो आप ClearTax का ये सॉफ्टवेयर ले सकते हो। इस सॉफ्टवेयर के बारे में मैं आपको कुछ बातें बता देता हूँ। अगर आपको सॉफ्टवेयर वगैरह लेना होगा, वीडियो के लिंक के नीचे मैं आपको सारी डिटेल दे दूंगा, जिससे आपको रेफरल भी मिलेगा। अगर आप किसी क्लाइंट को परचेज कराते हो तो भी आपको मिलेगा, काफ़ी सारी डिटेल इसके अंदर मिलेगी। तो चलो पहले बात कर लेते हैं कि भैया E-INVOICING का सॉफ्टवेयर जो ClearTax का है, इसमें क्या बात है, क्यों हमें ये लेना चाहिए, क्या इसके लिए जरूरी है। देखो आपको पता होगा E-INVOICING पूरे इंडिया में एप्लीकेबल हो चुकी है, लेकिन अभी तक भी बहुत सारे लोग E-INVOICING नहीं कर रहे, बाद में उन्हें दिक्कत आ रही है। E-INVOICING वो इसलिए नहीं कर रहे क्योंकि उन्हें पता ही नहीं है कैसे करनी है। अभी तक कई लोग टैली का सॉफ्टवेयर चला रहे हैं, बिजी का सॉफ्टवेयर चला रहे हैं, लेकिन उसमें E-INVOICING इतने अच्छे से नहीं हो रही। तो अगर आप ये ClearTax का सॉफ्टवेयर लेते हो, चाहे आप टैली चलाओ चाहे आप बिजी चलाओ, तो आप ClearTax के सॉफ्टवेयर को अपने टैली और बिजी में इनकॉर्पोरेट करा सकते हो ClearTax की टीम से बात करके। तो चाहे आप टैली चलाओ चाहे बिजी, वहीं से ही E-INVOICING बन जाएगी। और अगर आप टैली बिजी नहीं चला रहे हो तो आप इनकी साइट पर चले जाओ। साइट पर जाने के बाद लॉगिन कर लो, ट्रायल ये फ्री में देते हैं। उसके बाद यहाँ पर बिल्कुल सिंपल ऑप्शन आता है जनरेट ई इनवॉइस। अगर आप यहाँ से जनरेट E-INVOICING पे क्लिक करते हो तो इन्होंने यहाँ सारे माध्यम दिए हुए हैं। जैसे हमने अपने क्लाइंट का बनाया फिनटेक सॉल्यूशन प्राइवेट लिमिटेड का, तो इनका गवर्नमेंट टेम्पलेट से भी आप बना सकते हो। इन्होंने क्या करा, एक्सेल का एक कस्टम टेम्पलेट भी दिया हुआ है, आप वहां से भी कर सकते हो। टैली के अंदर भी इंटीग्रेशन कर सकते हो, और जो ClearTax का अगर आप सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हो तो वो भी कर सकते हो। इसमें फायदा क्या होगा अगर आप इनका ये सॉफ्टवेयर यूज करते हो तो इसमें सबसे पहले फायदा तो क्या है कि यहां पर जिस व्यक्ति पर E-INVOICING एप्लीकेबल है, और ऐसा भी हो सकता है कि आपकी टैली में डेटा ज़्यादा बड़ा हो और E-INVOICING कम पर एप्लीकेबल हो। जैसे कि बी टू बी पर तो E-INVOICING एप्लीकेबल है, बी टू सी पर नहीं है। तो ये क्या करते हैं, एक रिकंसिलेशन दे देते हैं आपको कि भैया आपकी टैली में सेल्स बुक में इतनी सारी एंट्रियां थी, आपने E-INVOICING इतने डेटा की करी, तो यहाँ पर इतने बिल्स आपके रह गए हैं जिसकी आपने E-INVOICING नहीं करी। लेट सपोज जैसे आप जी टी ए हो, तो जी टी ए के केस में E-INVOICING एप्लीकेबल है ही नहीं, क्योंकि यहाँ पर एग्जेम्पशन दी गई है। हो सकता है आपके डेटा में कुछ ऐसे भी बिल हो कि जिसके ऊपर E-INVOICING एप्लीकेबल ना हो, तो इसकी ये सारी जो है रिकंसिलेशन बनाकर दे देते हैं। और ये साथ में जैसे आपको भी पता होगा E-INVOICING किसके ऊपर एप्लीकेबल है, टैक्स इनवॉइस पर, डेबिट नोट पर, क्रेडिट नोट पर, बिल ऑफ सप्लाई और डिलीवरी चालान पर नहीं है। तो वहां से आप कैसे अपने डेटा को मैनेज करें, कैसे आप ई वे बिल बनाएं, तो ये इनके सॉफ्टवेयर से आप कर सकते हो। क्योंकि यहां पर सिर्फ ये नहीं है कि आप E-INVOICING बनाओ, यहां से आप सारे ऑल E-INVOICING देख भी सकते हो। और यहां पर ये, ये भी बताते हैं कि भैया आपकी टैली में कितने बिल थे, कितनों के E-INVOICING आपने बना दिए, कितनों के पेंडिंग है, कितने के कैंसिल होने हैं। क्योंकि यहां पर आपको ये बात ध्यान रखनी है कि E-INVOICING के अंदर अगर आपका इनवॉइस रेफरेंस नंबर एक बार जनरेट हो जाता है तो उसे आप 24 घंटे के अंदर ही कैंसिल कर सकते हो, अदरवाइज आप कैंसिल नहीं कर सकते। तो आपको ये डेटा भी रखना पड़ेगा कि भाई कितने कैंसिल हो गए। तो क्या करना है कि आपको बहुत ज्यादा रिकंसिलेशन स्टेटमेंट बनानी पड़ेगी, और वो रिकंसिलेशन स्टेटमेंट अगर आप बनाते हो किसी और माध्यम से तो हो सकता है आपको दिक्कत आ जाए। जैसे बनाने को तो आप यहाँ पर गवर्नमेंट टेम्पलेट से भी बना सकते हो, लेकिन अगर आप ClearTax के सॉफ्टवेयर से बनाओगे तो आपकी G S T R one बिल्कुल ठीक जाएगी, आपकी रीको में कोई दिक्कत नहीं होगी, आपका जो टैली और बिजी अगर आप अभी यूज कर रहे हो उसी को यूज करते करते आप E-INVOICING भी बना लोगे। लेकिन यहाँ पर यह बात आपको समझनी है कि जल्दी कैसे बने, सही कैसे बने, क्योंकि यहां पर यह बात आपको समझनी होगी कि E-INVOICING जो आप कर रहे हो अगर इसमें कोई दिक्कत रह गई तो सामने वाले को आईटीसी नहीं मिलेगा। हाँ, इनका जो E-INVOICING होगा उस पर क्यूआर कोड भी आएगा, मतलब कि क्योंकि ये गवर्नमेंट से थोड़ा सा सारी चीजों को मैनेज करके चल रहे हैं, तो आप यहां से बिना किसी गलती के अपने E-INVOICING बना सकते हो और यहां पर अपने डेटा को कंपेयर भी कर सकते हो। जैसे ही टैली बिजी से आप इनवॉइस बनाओगे उसे डायरेक्ट ही पोर्टल पर जाकर, E-INVOICING पोर्टल पर जाकर ClearTax से इंटीग्रेशन करके आपका सारा काम ठीक से हो सकता है। चाहे आप एक्सेल यूज करके कर लो, चाहे टैली यूज करके कर लो, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। फिर उसके बाद मेन जो कंसर्न है कि रीको का, तो रीको का कंसर्न भी आप इनके सॉफ्टवेयर से जरूर कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको ये बात समझनी होगी कि 1 अप्रैल से E-INVOICING एप्लीकेबल हो गया, तो इसकी तैयारी आपको आज ही से करनी पड़ेगी। आपको अपने क्लाइंट के डेटा में झांक कर देखना पड़ेगा कि कोई क्लाइंट ऐसा तो नहीं है जिसकी टर्नओवर 50 करोड़ से ऊपर हो गई हो किसी भी फाइनेंशियल ईयर में। अगर हो गई है तो उस पर E-INVOICING एप्लीकेबल हो चुका है, ये बात आपको समझनी है। फिर यहां पर एक दिक्कत और आने वाली है। दिक्कत क्या आने वाली है, लेट सपोज आपको एडवांस रिसीव हुआ, अब एडवांस रिसीव्ड पे जीएसटी की तो लायबिलिटी है, लेकिन एडवांस रिसीव के ऊपर E-INVOICING तो एप्लीकेबल होगा नहीं। तो अगर एडवांस रिसीप्ट के ऊपर E-INVOICING एप्लीकेबल नहीं है तो हम उसकी रिको कैसे करें? तो यहां पर ना कई सारी रिको आपके सामने बन जाएगी, financial credit note, debit note की, एडवांस रिसीव की, डिस्काउंट की। तो ये सारी टेबल्स को आपको डेटा को मैनेज करने के लिए एक सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ेगी, जिससे आप GSTR 1 versus invoice reference number का कंपैरिजन कर सके। अगर कोई डेटा गलत है तो वो कैसे करे। तो ये सारा जो रिकंसिलेशन है, चाहे टू ए का टू बी से हो, चाहे किसी भी चीज का जो रिकंसिलेशन है, तो आप इनके सॉफ्टवेयर की मदद से कर सकते हैं। तो मैंने तो आज तक कभी कोई सॉफ्टवेयर यूज नहीं करा, लेकिन E-INVOICING के लिए मैं आपको इनका ClearTax का सॉफ्टवेयर अपनी तरफ से रिकमेंड करता हूं। अगर आप देखना चाहें, डेमो लेना चाहें, तो डिस्क्रिप्शन लिंक में सारी डिटेल हमने डाल दी है, आप इनका सॉफ्टवेयर परचेज कर सकते हो। कोई भी दिक्कत है तो इनकी मार्केटिंग टीम से आप बात कर सकते हो। हाँ जी, अगर आप इनका ये सॉफ्टवेयर यूज करोगे तो जो ई वे बिल बनाना है, तो यहां पर जैसे ही आपने सॉफ्टवेयर से ई वे बिल जो बनाओगे, चाहे E-INVOICING करोगे, तो ये ऑटोमेटिकली ई वे बिल के डेटा को, जो आपका E-INVOICING का डेटा है, उसे ई वे बिल की साइट पर भी ले जाएगा। और वहां पर अगर कुछ एरर होगी तो ये एरर भी बता देंगे। क्योंकि मैंने इनके सॉफ्टवेयर का जो डेमो देखा था, तो डेमो देखने में मुझे अच्छा लगा, तो मुझे लगा कि मैं आप सब लोगों को ये बता दूं। तो अगर कोई व्यक्ति इनका डेमो देखना चाहता है तो सब्सक्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है उस पर बात करके डेमो ले सकता है। और आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना इनका ये सॉफ्टवेयर आपको कैसा लगा। हाँ, लेकिन ये ध्यान रखना, अगर आप हमारा रेफरेंस नंबर यूज करोगे तो आपको डिस्काउंट भी मिलेगा, जिससे कि आप ये सॉफ्टवेयर परचेज कर सकते हो। अब ये ध्यान रखना, 50 करोड़ की टर्नओवर हो चुकी है, तो आपको ये बात आपको ध्यान में रखनी है। और हो सकता है ये आने वाले टाइम में सबके लिए ऑप्शनल भी हो जाए। तो अगर आप E-INVOICING में अपने आप को महारत हासिल कराना चाहते हो तो आप इनका ये सॉफ्टवेयर परचेज कर सकते हैं, जिससे आप अपनी E-INVOICING अच्छे से कर ले, ई वे बिल बना ले, रिकंसिलेशन कर ले, GSTR 1 सही से भर ले। क्योंकि हमारे पास कई क्लाइंटों का फोन आता है, वो ये कहते हैं कि सर हमने तो E-INVOICING बनाए 50, टोटल बिल थे 100, तो 50 के तो हमने E-INVOICING बनाई नहीं, हमें पता ही नहीं चला, क्योंकि उन्होंने पूरी प्रॉपर रिको नहीं रखी। तो अगर आप इसका सॉफ्टवेयर यूज करते हो और इनकी सारी चीजें आप अगर देख लेते हो तो गलती होने के चांसेस आपके कम से कम हो सकते हैं। वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना और कमेंट बॉक्स में मुझे लिखकर बताना कि इनका ये सॉफ्टवेयर आपको कैसा लगा। और सॉफ्टवेयर परचेज करने के लिए जो डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको सारी चीज़ें दी हैं, आप उस लिंक को फॉलो कर सकते हो और अपने क्लाइंट्स को भी बता सकते हो। और आप अगर खुद सीए हैं तो आप भी परचेज कर सकते हो, आपको भी रेफरल बोनस मिलेगा। चलिए इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद करते हैं। मार्च एडिशन की मैगजीन आपको मिल गई होगी, उसमें भी हमने E-INVOICING की बात करी है। अप्रैल एडिशन में क्या-क्या कंटेंट देना है आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। चलिए वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.